अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम Syed Aun है, आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। I hope खैर आफ़ियत से होंगे। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग आपकी अच्छी गई होगी। पिछले हफ्ते में आप हमने पिछले तकरीबन आठ दस दिनों के अंदर यहाँ पे मैंने आपके सामने डिफरेंट मार्केट्स की अपॉर्चुनिटीज़ को हाईलाइट किया, जिनमें सबसे ज़्यादा जो प्रोमिनेंट थी वो गोल्ड मार्केट थी आ, कि जिसमें जिन लेवल से हमने बाइंग एंट्रीज़ ली थी और ठीक ठाक टाइमली एक्ट करने वाले लोगों ने पैसा बनाया। Bitcoin मार्केट थोड़ी देर में इस मार्केट के प्राइस चार्ट पे आपको मैं ले जा रहा हूँ और वो लोग जो actively short term trading Bitcoin में करते हैं आ, उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ को भी हाईलाइट करने की हम कोशिश करेंगे, because जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस वक्त कीमतें Bitcoin की उन लेवल्स और एरियाज़ पे आई हुई हैं कि जहाँ से एक अच्छी ट्रेड आने वाले दिनों में मिल मिल सकती है। आ, लेकिन प्राइस चार्ट पे ले जाने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि ज़्यादातर रिटेल ट्रेडर्स जो मार्केट्स में आते हैं ना, वो बड़े छोटे कैपिटल से you know trading start करते हैं। यानी कोई पचास डॉलर लेके आया, कोई सौ डॉलर लेके आया, कोई दो सौ डॉलर लेके आया। तो I would say कि अगर आपके पास पैसे थोड़े हैं ना स्टार्ट में, और शुरू में थोड़े पैसों से ही काम करना चाहिए, छोटे पैसों से आप आए हैं ना, तो फिर ये छोटा कैपिटल लर्निंग के लिए है, अर्निंग के लिए नहीं है। यानी आपने इसको इस तरह से ट्रीट करना है कि जैसे इस छोटे कैपिटल के ऊपर जो रूल्स ऑफ the game आपने सीखे हैं कि you know trade कैसे लगानी है, डिफरेंट ऑर्डर टाइप्स क्या होते हैं, लिमिट ऑर्डर क्या होता है, फिर अगर कोई अच्छी ट्रेड आपने you know आप नए हैं आपने हाईलाइट की है तो उसको फिर आपने मैनेज करना। तो ये जो छोटा कैपिटल है ना, इसको इस छोटे कैपिटल में से भी मज़ीद किसी एक ट्रेड पे बहुत छोटा रिस्क दे के आपने इन छोटे पैसों को लर्निंग के लिए इस्तेमाल करना है। और फिर ऑब्वियसली आइडियल सिचुएशन तो ये है कि छोटे कैपिटल को ऐसा ऐसा आप ग्रो करें, लेकिन रियलिटी ये है कि अगर सौ डॉलर आप लेके आए हैं तो बेशक बहुत ज़बरदस्त स्किल आपने सीख क्यों नहीं लिया और तजुर्बा भी कर लिया, दो साल साल आपने सौ दो सौ डॉलर पे लगा भी लिए, तो रियलिस्टिक गोल्स और रिटर्न की बात करें ना तो ये सौ दो सौ डॉलर आपको ओवर टाइम कहीं नहीं लेके जाएगा कि जिसके लिए फिर आपको थोड़े से रीजनेबल पैसे जब आपको स्किल आ जाए तो अपने ट्रेड अकाउंट में टॉपअप करने पड़ेंगे। चलें अगली बातें Bitcoin मार्केट के प्राइस चार्ट पे को सामने रख के करेंगे। एंड पे आज का कंटेंट यूजफुल लॉजिकल लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। चलें जी, Bitcoin मार्केट का डेली प्राइस चार्ट भैया अपनी स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हैं। अब यहाँ पे सिर्फ एक लेवल है जो आज की इस वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस करना है, because सारी जो गेम है वो उसी लेवल के अराउंड घूम रही है और आने वाले दिनों और हफ्तों में मजीद घूमेगी। वो लेवल ये है, ये जो मैंने यहाँ स्विंग पॉइंट मार्क किया है ना, लेवल है जी सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स का, सिक्स फाइव जीरो थ्री जीरो, इसको round figure sixty five thousand dollars का आप कर लें। अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्विंग रेजिस्टेंस एरिया है। मैंने अक्सर आपको एक बात समझाई है कि जब हम लेवल्स को मार्क कर रहे होते हैं ना, तो बेसिकली ये लेवल्स दो कैटेगरीज में हमें मिलते हैं। एक कैटेगरी उन लेवल्स की होती है कि जिन लेवल्स के ब्रेक होने पे डोमिनेंट मार्केट कंडीशन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और एक कैटेगरी उन लेवल्स की होती है कि जिन लेवल्स से कीमतों के ऊपर या नीचे जाने पे जो एनवायरनमेंट होता है ना मार्केट का, उस पर फ़र्क पड़ता है। एनवायरनमेंट का मतलब है कि let's say अगर बुलिश मार्केट है वो बेरिश हो सकती है, बेरिश मार्केट है वो बुलिश हो सकती है।
अब हुआ बेसिकली क्या है कि एक साइडवेज रेंज Bitcoin मार्केट में काफ़ी हफ्तों से you know बनी हुई है और ये साइडवेज रेंज की जो लोअर एक्सट्रीम है वो four nine forty nine thousand और फिफ्टी टू थाउजेंड का एरिया, यहाँ पे ये वाला, इसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, और जिसकी अपर एक्सट्रीम है वो ये है सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स की। अब यहाँ पे हमारा जो प्लान ऑफ एक्शन है वो ये है कि चूंकि एक बुलिश मोमेंटम ऑलरेडी बिल्ड हुआ हुआ है और इस पर्टिकुलर लेवल 65,000 डॉलर्स के एरिया के नीचे अगर यहाँ पे हमें मजीद कंसोलिडेशन मिले और ऐसी कैंडल्स की शक्लें बने कि जिन कैंडल्स की शक्लों के हाई का ब्रेक आउट क्लू दे दे कि मार्केट ऑल द वे सत्तर हज़ार डॉलर्स पे जाने वाली है, तो इस इनिशियल ब्रेक आउट को बाय स्टॉप के साथ हम ट्रेड करेंगे। बिकॉज इस 65,000 डॉलर्स के रेजिस्टेंस एरियाज के नीचे ऐसी कैंडल्स की शक्लें कि जिनके हाई का ब्रेक आउट कीमतों को सत्तर हज़ार डॉलर्स पे ले जा सकता है, वाकयतन अगर कीमतें उन कैंडल्स की शक्लों के हाई को ब्रेक करती हैं तो ना सिर्फ उन कैंडल्स की शक्लें यानी प्राइस एक्शन सेटअप सिग्नल्स के का हाई ब्रेक होगा, बल्कि ये जो रेजिस्टेंस एरिया है ना 65 का, ये भी अपसाइड पे ब्रेक हो जाएगा। हालांकि जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ अभी भी यहाँ पे इनसाइड बार और फेक आउट्स यहाँ पे बन रहे हैं, यानी कि ये अगर अब मैं आपको प्राइस चार्ट को जूम इन करके बताऊं तो भाई 20 सितंबर और 21 सितंबर का एक इनसाइड बार पैटर्न है यहाँ पे, ये आप देख रहे हो इनसाइड बार पैटर्न है, और उसके बाद फिर ये एक जो आपके पास संडे 22 सितंबर की है, आप ये कह सकते हैं बुलिश फेक आउट बना रही है, लेकिन इस इनसाइड बार पैटर्न को इसने बड़ा यू नो आप कह लें टिकल के तौर पे ब्रेक किया है डाउन साइड पे, कंफर्म यू नो बहुत प्रोमिनेंट ब्रेक नहीं है। अब कुछ लोग हैं जब मैंने ये गुफ्तगू जुमले बोले हैं ना उनके सर के ऊपर से गुजर गई है, क्योंकि उन्हें कैंडल स्टिक पैटर्न सेटअप्स का नहीं पता। बहरहाल एनीवेज ऑब्वियसली इन वीडियोस में मैंने मार्केट की अपडेट आपको देनी होती है, सनारियोज बिल्ड करके प्लान ऑफ एक्शन देना होता है, और फिर समटाइम्स मुझे कंसेप्चुअल टर्मिनोलॉजीज़ जो है उनको बोलना पड़ता है। लेकिन अब यहाँ पे नया बंदा जो चैनल पे है वो हो सकता है कंफ्यूज हो कि भाई ऑन भाई ने जो अभी बात की है कि इनसाइड बार या फेक आउट ये वो, इन लफ्ज़ों का हमें नहीं पता, तो उसके लिए फिर मैंने पूरी तैयारी और सामान आपके लिए अपने यूट्यूब चैनल पे रखा हुआ है। अपनी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कि जहाँ पे प्लेलिस्ट की टैब में जब आप जाओगे तो बाकायदा ट्रेडिंग कोर्स के नाम से ये प्लेलिस्ट पड़ी है जिसमें तकरीबन 66 वीडियोज़ हैं, और उन, उन वीडियोज़ में बेसिकली मैंने आपको तैयार किया है कि आप उस काबिल हो जाओ कि जहाँ पे इस तरह की वीडियोज़ जहाँ मैं डिफरेंट मार्केट्स की अपडेट्स आपको प्राइस चार्ट पे ले जाके दे रहा हूँ तो इनकी आपको समझ आए, क्योंकि इन 66 वीडियोस में जो ट्रेडिंग कोर्स की प्लेलिस्ट में है, इन वीडियोस में मैंने इन कंसेप्चुअल चीज़ों को डेडिकेटेड वीडियोस के ज़रिए स्क्रीन शेयर करके आपको समझाया सिखाया है। जैसे अभी मैंने एक लफ्ज़ बोला ना, inside bar pattern, fake outs, इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को। तो डेली की रूटीन बना लो, बेशक रोज़ की एक वीडियो आप कर लो तो बाय द टाइम एक महीना दो महीने यू नो आपको काफ़ी हद तक बिगिनर लेवल पे ट्रेडिंग मार्केट्स का पता लग जाएगा। अच्छा, अब वापस चलते हैं प्राइस चार्ट पे। तो ये जनाब सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स का एरिया, मेरा जो आने वाले दो चार दिनों का प्लान ऑफ एक्शन है वो ये है कि मैं सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स के एक के एरिया के नीचे ऐसी कैंडल्स की शक्लें देखूंगा जो कन्विंसिंग हो, जो स्ट्रॉन्ग तरीके से कीमतों के इस रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक करने का मुझे क्लू दे रही हो, उन पे बाय स्टॉप के साथ मैं ट्रेड करूंगा। लेकिन एक चीज़ माइंड में रखनी है, चूंकि ऑल्दो ये एक बड़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और Bitcoin मार्केट का लेट्स सपोज अगर आप, आप वीकली प्राइस चार्ट ओपन करें तो यहाँ पे आपको मार्केट स्लाइटली बेरिश नज़र आ रही है। स्टेपिंग फॉर्मेशन में आप देखें हर हाई पिछले हाई से नीचे, हर लो पिछले लो से नीचे, ठीक है। तो इस चीज़ को माइंड में रखते हुए अगर इसी सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स के रेजिस्टेंस एरिया पे कोई ऐसी कैंडल की शक्ल जो कीमतों के बड़े ही स्ट्रॉन्ग तरीके से गिरने का क्लू दे, यानी बेरिश पिन बार सिग्नल आ जाता है यहाँ पे कोई बड़ा ज़बरदस्त किस्म का, तो फिर हम शॉर्ट सेल पोजीशंस को भी ओपन करेंगे। समझ रहे हैं? यानी अभी मार्केट उस लेवल पे है कि जहाँ पे दोनों साइड का प्ले हो सकता है, दोनों साइड्स पे हम प्ले कर सकते हैं। सारी गेम और सारी बात जो है वो कैंडल्स की शक्लें, यानी कि प्राइस एक्शन सेटअप्स के, basically price action buying setup signals और price action selling setup signals ये कहलाते हैं। लेकिन मैं एक आम आदमी को समझाने के लिए कैंडल्स की मुख्तलिफ शक्लें, कैंडल्स की वो शक्लें जो कीमतों के ऊपर जाने का क्लू, कैंडल्स की वो शक्लें जो कीमतों के गिरने का क्लू, इस तरह के लफ्ज़ों को और जुमलों को इस्तेमाल करता हूँ। बहरहाल थोड़ी देर पहले अपना यूट्यूब चैनल मैंने आपको दिखा दिया, जहाँ पे फ्री ट्रेडिंग कोर्स पड़ा है, आप इसे करके बिगिनर लेवल पे ट्रेडिंग मार्केट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। प्रोफेशनल लेवल पे फिर अगर आपने काम को सीखने और एक वाइब्रेंट ट्रेडिंग कम्युनिटी का आप हिस्सा बनना चाहते हैं, उसके लिए अपनी स्क्रीन पे आप मेरा डिस्कॉर्ड ग्रुप देख रहे हैं। यहाँ पे दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से ट्रेडर्स बैठे हुए हैं। एक वाइब्रेंट कम्युनिटी है ट्रेडर्स की कि जिसका हिस्सा बन के सबसे पहले तो आप मेरी डायरेक्ट मेंटोरशिप के अंदर मेरा प्रीमियम ट्रेडिंग कोर्स करोगे बिगिनर से एडवांस लेवल तक। डेली बेसिस पे different trading markets, forex, stocks, crypto, commodity markets की अपॉर्चुनिटीज़ को बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से as a market commentary signals यहाँ पे पोस्ट किया जाता है और लाइव स्ट्रीम्स होती हैं रोजाना, जिनका हिस्सा बन के रेगुलर मार्केट वीडियो अपडेट आप हासिल कर सकते हो। अब मिसाल के तौर पे ये देखें, यहाँ पे अगर आप ग्रुप का हिस्सा है तो ये मेरे स्टूडेंट्स हैं, ये प्राइस चार्ट अपने शेयर करके मुझसे पूछते हैं, ऑन भाई sir please check support and resistance levels. तो जब आप ऑब्वियसली ग्रुप के अंदर हैं तो रियल टाइम जो भी चीज़ मैंने आपको सिखाई है उसकी प्रैक्टिस करके आप चेक करवा सकते हैं कि ऑन भाई ये देखें ये ठीक है या गलत है। तो ये ऑब्वियसली जब आप ट्रेडिंग कम्युनिटी का हिस्सा हैं तो काफ़ी हद तक आप यू नो आपका लर्निंग कर्व जो है वो काफ़ी बढ़ जाता है। प्रीमियम कम्युनिटी ज्वाइन करने के लिए आपने हमारी वेबसाइट Syed Aun डॉट कॉम पर जाना है। ट्रेडिंग कोड्स एंड सिग्नल्स की टैब पे आप क्लिक करोगे, इस पेज के ऊपर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो डिटेल में ग्रुप ज्वाइनिंग प्रोसेस लिखा मिल जाएगा, एडमिशन फॉर्म मिलेगा जिसे इस्तेमाल करके आप खुद को हमारे फेसबुक ग्रुप और डिस्कॉर्ड ग्रुप में एज अ मेंबर एनरोल कर सकते हैं। चलिए जी, Bitcoin मार्केट में प्राइस चार्ट पर ले जाके सिनारियोज को मैंने बिल्ड कर दिया है, सारे ऑप्शंस हैं, प्लान ऑफ एक्शन हमने बना लिया है। तो आई होप आपको आज का कंटेंट समझ भी आया होगा और आपके वक्त में इसने वैल्यू भी ऐड की होगी, खासतौर पे अगर आप एक्टिवली crypto market में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर रहे हैं या Bitcoin में ट्रेडिंग कर रहे हैं। ख्याल रखें अपना, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।